हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं PRADEEP PHOSPHATES IPO और ETHOS IPO के डे वन और डे टू SUBSCRIPTION के बारे में। आज ETHOS IPO का फर्स्ट डे था, आज आईपीओ ओपन होता हुआ देखने को मिला, SUBSCRIPTION के बारे में बात करेंगे। एंड PRADEEP PHOSPHATES IPO का डे सेकंड था, तो क्या PRADEEP PHOSPHATES आज आपको पूरा भरने में कामयाब होता हुआ देखने को मिला है और ETHOS IPO में पहले दिन किस प्रकार का SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला है, इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और क्या यहाँ पर कितना पैसा आता हुआ देखने को मिला है पहले दिन ETHOS IPO के बारे में, इस बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आखिरी में बात करेंगे अप्लाई और अवॉइड के बारे में, क्या अप्लाई करके चलना है या अवॉइड करके चलना है। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, PRADEEP PHOSPHATES IPO एक नॉन यूरिया फर्टिलाइजर कंपनी आपको आती हुई देखने को मिली है और आज डे सेकंड था इस आईपीओ का। ये कल आईपीओ जो है वो बंद होता हुआ देखने को मिल जाएगा, ये बात आप याद रखिएगा। 19 मई है कल और कल ही आईपीओ बंद हो जाएगा। फोर्टी टू रुपीज़ के प्राइस बैंड के साथ दोस्तों ये कंपनी आपको आती हुई देखने को मिली है। दस रुपये का फेस वैल्यू लाई है, पंद्रह सौ एक करोड़ का ये इशू है, B S E N S E दोनों पे लिस्ट होगा और टोटल एक लॉट में करीबन साढ़े तीन सौ शेयर्स ऑफर किए जाएंगे। सो दोस्तों कल जो SUBSCRIPTION निकल के आया था पहले दिन, वो कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा कम था। ओनली पॉइंट टू नाइन टाइम्स ये आईपीओ आपको सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिलता है ओवरऑल, और पॉइंट टू नाइन टाइम्स अनडाउटेडली देखिए इतना मैसिव SUBSCRIPTION नहीं होता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे जो प्राइस बैंड पे ये आईपीओ लाती हुई देखने को मिली फोर्टी टू रुपीज़, वो डेफिनेटली अट्रैक्टिव दिखता है। बट उसके बावजूद भी अगर आप देखेंगे तो क्यू आई बीज ने तो कल पार्टिसिपेशन नहीं किया। चलिए फर्स्ट सेकंड डे हम मान के चल सकते हैं कि क्यू आई बीज की तरफ से पार्टिसिपेशन नहीं आता है, बट रिटेल पोर्शन में अगर आप देखेंगे कल पूरा बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिल पाया और टोटल सिर्फ पॉइंट टू नाइन टाइम से आईपीओ सब्सक्राइब हुआ। बट आज का जो SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला वो डेफिनेटली डिफरेंट है, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप समझिए कितने कितने शेयर्स ऑफर किए गए हैं हर एक कैटेगरी को। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें देखिए क्यू आई बीज का, तो three thirty eight point nine six crore के शेयर्स ऑफर किए गए हैं, जो thirty percent of the portion होता है। फिर अगर आप देखेंगे एन आई एस को twenty point nine nine, retail को फोर्टी एट पॉइंट नाइन सेवन जो करीबन पाँच सौ बावन करोड़, और इस प्रकार से टोटल हंड्रेड परसेंट यानी ग्यारह सौ अट्ठाईस करोड़। बाकी का जो पोर्शन है ग्यारह सौ अट्ठाईस करोड़ ये आपको देखने को मिल रहा है, और टोटल जो पंद्रह सौ करोड़ का था उसमें से कुछ जो पोर्शन है वो तो यहाँ पर एंकर पोर्शन लेके जा चुके हैं अराउंड थ्री सेवेंटी करोड़ के आसपास का। अब आईपीओ में आज के SUBSCRIPTION के बारे में चलिए चर्चा कर लेते हैं। सो आज दोस्तों अगर आप देखेंगे कल के मुकाबले तो यहाँ पर डे टू में टोटल पॉइंट फाइव वन टाइम्स, यानी कल से अगर आज का कंपेरिजन करेंगे तो कल जो SUBSCRIPTION निकल के आया था उससे ज़्यादा SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को नहीं मिला, यानी आज जो SUBSCRIPTION है वो और कम आता हुआ देखने को मिला है। कल पॉइंट टू नाइन टाइम्स था, यानी करीबन अगर आज पॉइंट टू नाइन पे आता तो पॉइंट फाइव एट टाइम्स होता था, लेकिन अभी हुआ कितना है ओनली पॉइंट फाइव वन टाइम्स, यानी कल से अगर आप देख रहे हैं तो आज कम SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला है। टोटल पॉइंट नाइन फाइव टाइम्स अगर आप देखेंगे रिटेल कैटेगरी फिल होती हुई देखने को मिली है, अभी तक रिटेल कैटेगरी भी पूरी फिल नहीं हुई है। N I S point two zero times, Q I Bs ने आज भी कोई पार्टिसिपेशन नहीं दिखाया, प्रोबेबली कल ही लगाएंगे अब तो।
और ये कह सकते हैं कि देखिए दिक्कत है, अब आईपीओ में पैसा क्यों आता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है? Because market में क्या वो ऑफरिंग की जा रही है और क्या जो आईपीओ आता हुआ देखने को मिल रहा है, क्या कुछ डिफरेंट चीज़ें आपको ऑफर करता हुआ देखने को मिल रहा है, ये सबसे बड़ा रीज़न होता है। और डेफिनेटली वो नहीं कर पा रहा है, इसलिए अगर आप देखेंगे ज़्यादा यहाँ पर आईपीओ को लेकर उत्साहित उत्साहित कोई भी आपको देखने को नहीं मिल रहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ यही है। अगर बात करता हूँ मैं कोई सी भी कंपनी की जो ये इस सेगमेंट में आपको काम करती हुई देखने को मिलती है, याद रखिएगा सबसे पहली बात तो कोई नया पार्टिसिपेशन आपको आता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है। ये ऐसा नहीं है कि देखिए बहुत डिफरेंट स्पेस है, काफ़ी कंपनी आपको मार्केट में ऑलरेडी लिस्ट होती हुई देखने को मिल चुकी है। दूसरी बात क्या है कि जो प्राइस बैंड पे ऑफर करती हुई देखने को मिल रही है अनडाउटेडली अट्रैक्टिव है। और मेरी सलाह तो यही थी कि लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको इस कंपनी के अंदर पैसा लगाना है तो डेफिनेटली लगा सकते हैं, because जो रिस्क रिवॉर्ड है वो I think थोड़ा सा फेवरेबल बैठता है, क्योंकि डाउन साइड रिस्क कितनी हो जाएगी, फोर्टी टू का कितना नीचे जाता हुआ देखने को मिल जाएगा, ये बात आप सबको समझ के चलनी है। तो इसमें क्या पैसा लगाना सही रहेगा, तो अगर ग्रे मार्केट की भी मैं बात करता हूँ तो वो अभी तीन रुपये चल रही है। अब तीन रुपये का मतलब क्या है कि seven point one four percent का आपको यहाँ पर रिटर्न मिल सकता है अगर ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिलता है तीन पे। अब जैसे कि Lic था, Lic का छब्बीस रुपये माइनस दिखा रहा था, यानी नौ सौ तेईस पे लिस्ट होना चाहिए था, लिस्ट कहाँ हुआ नीचे। तो उस हिसाब से तो ग्रे मार्केट में जो चलता है उस पर ज़्यादा हम अब भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन हाँ यहाँ पे जो रिस्क रहेगी डाउन साइड की वो फोर्टी टू का थर्टी एट में लिस्ट हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर इस हिसाब से तो रिस्क वाले इन्वेस्टर्स की मैं सलाह दूंगा कि आईपीओ में लगा के चले। डेफिनेटली कल एक और बार जल्दी रिव्यू कर लेंगे, क्योंकि कल SUBSCRIPTION क्या निकल के आता है वो देखना पड़ेगा। बट अभी तक तो जो ग्रे मार्केट है वो करीबन सात परसेंट ही आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है, जो ज़्यादा डेफिनेटली नहीं है। सो फ्रेंड्स, इंडिया की लार्जेस्ट और सबसे premium watch wearable brand Ethos limited आपको आते हुए देखने को मिले। और आज से दोस्तों जो आईपीओ है वो ओपन होता हुआ देखने को मिला है Ethos लिमिटेड का। 20 मई तक ये ओपन रहेगा। आठ सौ अठहत्तर रुपये का प्राइस बैंड है, दस रुपये की फेस वैल्यू ऑफर कर रहे हैं, फोर सेवेंटी टू करोड़ का इशू है, सत्रह शेयर आपको टोटल मिलते हुए देखने को मिलेंगे एक लॉट के अंदर। अब Ethos लिमिटेड अगर आप देखेंगे जिस प्रकार की कंपनी आती हुई देखने को मिल रही है, अनडाउटेडली सेगमेंट तो बढ़िया है। वॉच वेयरेबल ब्रांड का अगर आप देखेंगे तो कंपनी तो बढ़िया है और लार्जेस्ट लग्जरी और प्रीमियम वॉच सेलर है इंडिया की है, लार्जेस्ट डेफिनेटली। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अब पहले दिन अगर आप देखेंगे जो SUBSCRIPTION आता हुआ देखने को मिला है इसमें वो पॉइंट टू सेवन टाइम्स है। अब पॉइंट टू सेवन टाइम्स के हिसाब से आप देखेंगे तो आईपीओ तो चार सौ सत्तर करोड़ का है, चार सौ सत्तर करोड़ में से भी अगर आप देखेंगे कुछ पोर्शन तो एंकर इन्वेस्टर लगा, यानी सिर्फ साढ़े तीन सौ करोड़ का ये इशू बचता है, थ्री फोर्टी नाइन करोड़ का। थ्री फोर्टी नाइन करोड़ का भी देखिए आपको पूरा बिकता हुआ देखने को नहीं मिल पा रहा है। इसका मतलब यही है कि जो प्राइस बैंड पे ये लेके आ रहे हैं वो डेफिनेटली देखिए सस्ता नहीं है, वैल्यूएशंस आर एक्सपेंसिव, और अगर वैल्यूएशंस एक्सपेंसिव है तो डेफिनेटली उस आईपीओ से दूर रहिए, पैसा बनने के चांसेस बहुत कम रहेंगे। अब वो एट सेवेंटी टू रुपीज़ का है तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर यहाँ पे लिस्ट भी होता है तो ये आपको लिस्टिंग जो है वो होती हुई देखने को मिल जाएगी मुश्किल से दस रुपये पंद्रह रुपये ऊपर, मुश्किल से बोल रहा हूँ मैं। और अगर यहाँ पे दस रुपये ग्रे मार्केट दिखा रहा है तो ग्रे मार्केट पर जाइए मत, ग्रे मार्केट दस रुपये दिखा रहा है GMP तो कभी भी वो पचास रुपये माइनस सौ रुपये माइनस हो जाएगी, पता भी नहीं चलेगा, because IPO अगर आप देखेंगे एक्सपेंसिव है।
कंपनी बढ़िया है, कंपनी के फाइनेंशियल्स बढ़िया है, इसमें कोई डाउट नहीं है, वापस से मैं कहूँगा। बट जो सब्सक्रिप्शन आता हुआ देखने को मिल रहा है पहले दिन के अंदर only point two seven times, point two seven times बिल्कुल से बिल्कुल कम है, क्योंकि सिर्फ साढ़े तीन सौ करोड़, साढ़े तीन सौ, तीन सौ अस्सी करोड़ का अगर कोई इशू आ रहा है, साढ़े तीन सौ करोड़ का कोई इशू आ रहा है, तो वो पैसा क्या बना, पैसा क्या आ रहा है ये आप सबको समझ में आ रहा होगा। रिटेल पैसा आपको चलिए लगाते हुए देखने को मिले थोड़ा थोड़ा, लेकिन Q I Bs N I S मुझे नहीं लगता कि पैसा लगाते हुए देखने को मिलेंगे इस इशू के अंदर। तो मेरा पर्सपेक्टिव तो यहाँ पर यही है कि इस I P O से दूर रही है। अगर कंपनी यहाँ पे पाँच सौ रुपये का प्राइस बैंड भी लेके आती तो आई थिंक वो अट्रैक्टिव होता, बिकॉज कंपनी का अगर आप देखेंगे जो मार्केट एक्सपोजर है वो लार्जेस्ट है, राइट, यानी कि सबसे बड़ी कंपनी में से एक है ये एथोस लिमिटेड, जो प्रीमियम और लग्जरी वॉच वेरेबल ब्रांड बनाती है, वॉच वेरेबल बेचती है। सो मैं आपको कहता कि हाँ लगा के चलिए, बिकॉज वहाँ से थोड़ा सा जो यहाँ पे लिस्टिंग इन के चांसेस है वो मिल जाते हैं। बट इस मार्केट में जहाँ मार्केट वॉलेटाइल है, जहाँ मार्केट को देखिए हर पल पल पे गिरावट बन सकती है, तो वहाँ पर कंपनीज को भी सोचना पड़ेगा कि हाँ जो आईपीओ लाना है वो सही वैल्यूएशन पे लेके आना है। अगर सही वैल्यूएशन पे लेके नहीं आएंगे तो दिक्कत हो सकती है कंपनी को भी, कंपनी के आईपीओ को भी, प्लस यहाँ पे रिटेलर्स की तरफ से ना क्यू आई बीज की तरफ से ना एन आई की तरफ से पैसा आता हुआ देखने को मिलेगा। तो वो सोच समझ के चलना चाहिए। अब डेफिनेटली देखना होगा किस प्रकार सब्सक्रिप्शन निकल के आता है। मेरी राय तो इसको अवॉइड करने की रहेगी। डेफिनेटली आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म अगर आपका पर्सपेक्टिव है तो डेफिनेटली लगा के चल सकते हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं। बट मेरी सलाह तो ये रहेगी कि इस आईपीओ से दूर रहिए। यहाँ पर पैसा बनना बहुत मुश्किल दिखता है, बहुत कम दिखता है, तो डेफिनेटली मेरी सलाह तो यहाँ पर पैसा लगाने की नहीं है। और इसका जो ग्रे मार्केट है वो भी सिर्फ दस रुपये चल रहा है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.